हलो माइडियो फ्रेंज, वेलकम तू मैं चैनल, आज मैं आपके लेकर आए हूँ क्लास 10 के हिंदी के चैप्टर 2 जैशंकर प्रिशाद का जीवन पर्चे ये जीवन पर्चे बहुत इंपर्टन्ट है, तो चलिए हम इसे देख लेते हैं तो पहले देख लेते हैं इनका जन कब हुआ था, तो चायवादी यूग के प्रशिद कवी जैशंकर प्रिशाद का जन काशी के प्रशिद वैश परिवार में सन 1889 इशी में हुआ था, मलब कि जो हमारे जैशंकर प्रिशाद थे इनका जन काशी के प्रशिद वैश परिवार में सन थास व नवाशी इशी में हुआ था तो यह जो जैशंका प्रशाद यह छायावादी यूग के कवी है इससे आपको यह भी लर्ण हो जाएगा तो चले आप आगे देख लेते हैं के माता पिता के बारे में चले देखते हैं इनके पि जी नौ बर्श तateg die इन्होंने एक कविता की रशना की दी जो कि इन्होंने अपने पिता जी को बढाई तो उनके पिता जी ने जब कवीता को पढ़ा तो इन्हें बहुत ही अच्छा कवी अमान कवी बनने का आश्र्यवात दिया और कुछ समय बाद इनके पिता माता-पित पिता की मृत्ति हो गई थी चलिए आगे देख लेते हैं कि इनकी सिच्छा का प्रबद इनके बड़े भाई ने किया था लेकिन इनका मन बिल्कुल नहीं था कि पढ़े लिखे हम तो इनका मन वहां नहीं रहा घर पर योग सिच्छों से अंग्रेजी वा संस्कत का अध्यन करने लगें मलकि तब जब यह कुण स्कॉलिज में नहीं पढ़ना चाते थे तब इनके भाई ने उनके घर पर ही बहुत अच्छे जो सिच्छक थे उनको घर पर ही टूशन के तरीके से इनको अंग्रेजी वा सं दुख होता है और इधों ने चौतीन दीन साधी की ती अंको तीनों ही पत्नियां मर गए थी तो यह इसी वज़े से अंदर सी अंदर बहुत तूड़ गए थे श्री आगे देखते हैं रशनाय इनकी तो इनकी रशनाय पर देखते हैं कावे रशनाय करूणाले प्रेम पति जर्णा लहर आसू का माईनी इसके बाद आज़ते हैं इनके नाटक इसकंद गुप्त दुरुस आमनी अजाद सक्टू कल्याणी एक घूट और बहुत सारे इनके नाटक हैं चंद गुप्त वगारा तो यह बहुत इंपोर्टन नाटक हैं अब बहुत अच्छे से देख ल इरावती उपन्यास लिख रहे थे लेकिन यह उसे पूरा नहीं कर पाएं इसलिए इरावती अपूर कहा ज़ता है चलिए आगे देख लेते हैं देख लेते हैं इनकी लास्ट हटिंग निधन 6 रोग से पीडित होने के कारण सन 1937 शुशी में इनका निधन हो गया था मैंकि